हेलो बच्चों, स्वागत करता हूं आप सबको फिर से इस क्लास में। तो यहाँ पे हम बात करेंगे प्रश्नावली 3.1, 3.1 को हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले वाला वीडियो मैंने बनाया, वहाँ पे क्वेश्चन नंबर 3 तक मैंने डिस्कस किया था। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 4 का कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो क्वेश्चन बच जाता है आपको होमवर्क करना है। इससे पहला वाला वीडियो में मैंने बताया था कि आपको जो क्वेश्चन करके मुझे भेजना है, लेकिन अभी तक आप लोग ने नहीं भेजा है। सो प्लीज़ इसका आप लोग भेजिएगा, ठीक है। करने के बाद जो आपका आपने आंसर बनाया है उसको आपको भेजना है, ठीक है। सो यहाँ पे देखिए, निम्न चित्रों के ए बी कोणों की मान निकालो। सो ए और बी कोणों की मान निकालना है। तो यहाँ पे आपने देख रहे देख रहे हैं एक पिक्चर है एक नंबर प्रश्न पे। सो कुछ भुजा दिया गया है और यहाँ पे कुछ कोण का मान दिया गया है। तो देखिए क्या क्या दिया गया है, 115 दिया है, 115 डिग्री, 95 डिग्री और 105 डिग्री है और 120 डिग्री और यहाँ पे ए लिखा हुआ है, ठीक है। अब ध्यान से देखिए ये कितना भुजा वाला बहुभुज है, वो ध्यान रखना है। तो कितना भुज वाला बहुभुज है ये, कितना भुजा है इसका, इसका है 1 2 3 4 5, ये है पंचभुज। क्या है? पंचभुज, ठीक है। सो इससे पहला वाला वीडियो में मैंने बताया था जो पंचभुज होता है, पंचभुज का अभ्यंतरण कोण का योग कितना होता है। अभ्यंतरण कोण मतलब अंदर के कोण का, अंत कोण का योग कितना होता है। सो ये पंचभुज है, पंचभुज मतलब कितना भुजा है इसका, पांच भुजा है। ओके, सो पांच भुजा का अंत कोण का योग, अंत कोण पंचभुज के अंत कोण का योग या फिर अभ्यंतरण कोण का योग कितना होता है, 540 होता है। आपको मैंने इससे वाला पहले वाला वीडियो में बताया था, आप उसी चीज को हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे, ठीक है। सो ये सारा कोण को जोड़ने से कितना होना चाहिए, कितना होना चाहिए, 540 होना चाहिए। देखिए क्या क्या कैसे कैसे आप उसको जोड़ दीजिए, 115 डिग्री जोड़ 95 डिग्री जोड़ 105 डिग्री जोड़ और कितना डिग्री है, 120 डिग्री, और लास्ट में क्या है, ए प्लस ए बराबर कितना होना चाहिए, 540। बस ये अगर आपने इक्वेशन सॉल्व किया, ये समीकरण को आपने सॉल्व किया, समाधान किया, तो आपका ए का मान निकल जाएगा। आपको ए का मान निकालना है इस फिगर में, ठीक है। सो अब आप सबको जोड़ दीजिए, सबको जोड़ने से कितना होता है, ये ए ये, ये चार संख्या को जोड़ दीजिए, इस चार संख्या को जोड़ने से कितना होता है देखिए, पाँच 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 पंद्रह का पाँच हो गया, ओके। सो इसमें दो हो गया, ग्यारह बारह तेरह हो गया, तेरह का तीन, उसके बाद एक दो तीन चार, चार सौ पैंतीस, कितना हो गया, चार सौ पैंतीस हो गया। ये सबको प्लस किया, उसके बाद हमारे पास ए बचा हुआ है, 435 जोड़ ए बराबर 540। क्यों 540? क्योंकि ये पांच भुजा, पांच भुजा वाला बहुभुज है, पंचभुज का जो अभ्यंतरण कोण का मान 540 होता है। इससे पहले वाला वीडियो में मैंने बताया था आपको वहां पे करके, ठीक है। अब ए का मान कैसे निकलेगा, इसको उधर लेके जाइए, ए बराबर 540 घटाओ चार सौ पैंतीस, ठीक है, ए हो गया। आप इसको करने से आप माइनस करके देखिए तो ए का मान मिलेगा वन जीरो फाइव, एक सौ पाँच डिग्री। कितना मिलेगा? सो ए का मान आपका मिल गया एक सौ पाँच डिग्री, ठीक है। तो दोस्तों देखिए, आपको समझना है, जो पहले आपको मैंने थ्योरी जो क्लास दिया था उस वो क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो बिना समझे ये चीज़ आपको नहीं समझ में आएगा, ये कैसे हो रहा है क्या हो रहा है नहीं समझ में आएगा, ठीक है। सो वो वाला वो वाला पार्ट को पहले आप देख लीजिए, वो वाला जो वीडियो को पहले देख लीजिए, उसके बाद यहाँ पे आप आइए। तो पहला प्रश्न को मैंने किया, उसी प्रकार से दूसरा प्रश्न को अभी मैं करूंगा। तो दूसरा प्रश्न को यहाँ पे करूंगा, ठीक है। सो आशा करता हूं ये वाला चीज आपको समझ में आ गया, ठीक है ना। दूसरा प्रश्न देखिए, दूसरा प्रश्न क्या है, आपको यहाँ पे इस प्रकार का दिया है और यहाँ पे ए और यहाँ पे बी दिया हुआ है, ठीक है ना। तो इसको अभी आपको सॉल्व करना है, ए और बी का मान निकालना है। तो मैं यहाँ पे ए और बी का मान निकालता हूं, कैसे होता है आप ध्यान से देखिए। ये दो दो लाइन इस तरह से खींचा है, इसका मतलब जो पांचों का पांचों जो भुजा है बराबर है। यहाँ पे भी पंचभुज है, एक दो तीन चार पांच, कितना भुजा है, पंचभुज वाला है, ठीक है ना, पंचभुज। सो पंचभुज वाला बहुभुज है, तो इसमें ए और बी का मान निकालना है। तो मैंने बताया था पंचभुज में अंतकोण का मान कितना होता है, अंतकोण का मान होता है 540, ठीक है। सो 540, तो ये भी क्या है, ये पंचभुज है, पंचभुज है। सो अंतकोण का योग कितना होगा, पंचभुज मतलब पांच भुजा, ओके। अंतकोण का योग मतलब अंदर का कोण का योग, अंतकोण का योग कितना हो जाएगा, 540। अंतकोण का योग बराबर कितना होता है, 540 हो जाता है। सो और सारा का सारा जो भुजा जो है बराबर है, तो हमको क्या करना है, कितना भुजा है, पांच भुजा है। सो ए का मान क्या निकले जा, निकल जाएगा, ये, ये जो अंदर का जो है, ये तो ए तो जो है अंदर में है, तो ए का मान के लिए आपको क्या करना है, ए बराबर 540 और कितना से भाग कर दोगे, कितना भुजा है, पांच भुजा से आप भाग कर दोगे तो आपका इसका उत्तर आ जाएगा, ठीक है। पांच भुजा से आपको भाग कर देना है, पांच भुजा से आपको भाग करोगे, पांच से कितना की पांच भुजा है, ठीक है ना। सो इसमें से फाइव से आप भाग कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो आप इसको भाग करोगे तो कितना आ जाएगा, 108 डिग्री, कितना आ जाएगा, 108 डिग्री आ गया। सो ए का मान तो हो गया, ठीक है ना। सो आप अलग तरीके से भी कर सकते हो, मैं यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको बता रहा हूं कि हम कैसे ए का मान निकाल सकते हैं, क्योंकि अंतकोण का योग कितना होगा, 500 कितना हो गया, 40 हो गया, और इसमें कितना कोण है, पांच कोण है। सो हमने पांच कोण है, पांच साइड है, तो पांच से हमने भाग कर दिया तो एक कोण का मान आ गया। अब बी का मान निकालना है, ठीक है। अब ये कोण क्या है आपका, एक सौ आठ है। क्या है ये? 108 है। सो ये सारा 108 हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये सारा का सारा बराबर है, सम है। ये कितना है? ये सम पंचभुज है। क्या है? सम पंचभुज है, याद रखेंगे, क्योंकि ये साइड बराबर दिया है ना, तो सम पंचभुज है। सम पंचभुज का मतलब सभी जो अंदर का कोण जो है बराबर होगा। अगर एक 108 हुआ है तो ये भी 108, 108, 108 सब हो जाएगा, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, बी को निकालने की कोशिश करेंगे, एंगल बी को निकालने के लिए। सो एंगल बी को निकालने के लिए मैं यहाँ पे आपको यहीं पे कर देता हूँ छोटा सा करके। एंगल बी हम कैसे निकालेंगे, जब हम बी और 108 को जोड़ देते हैं। सो ये क्या है, ये, अ, 108 जोड़ बी बराबर 180। क्यों 180 हो जाता है? फिर से बोल रहा हूं, 108 और ये दो, ये कोण और एक कोण को जोड़ देने से 108 हो जाता है। इसको हम बोलते हैं रेखिक योग। क्या बोलते हैं? रेखिक योग, लीनियर पेयर। इंग्लिश में हम उसको बोलते हैं लीनियर पेयर, रेखिक योग, ठीक है। अगर कोई एक लाइन है इस तरह से, तो यहाँ पे अगर ऐसा खींचेगा, ये एंगल ये एंगल दोनों को जोड़ने से 180 होता है। तो यहाँ पे भी ऐसा ही है, एक तो एक लाइन दिख रहा है आपको, तो यहाँ पे एक लाइन खींचा हुआ, ये एंगल एंगल 180 हो जाएगा। तो बी का मान निकालिए अभी, बी बराबर कितना होगा, 180 घटाओ 108, 180, 108 उधर चला गया, तो बी का मान कितना हो जाएगा, 72 डिग्री। कितना हो गया, 72 डिग्री। तो इस प्रकार से आप निकाल सकते हो आसानी से। तो ये मैं समझाने के लिए आपको छोटा सा तरीके से आपको समझाया यहाँ पे। और ये वाला प्रश्न भी इसी प्रकार से, 3 नंबर प्रश्न और अलग-अलग फिगर दिया गया है वहां पे, आप कोशिश करिए उस फिगर को ट्राई कीजिए, नहीं होता है तो कमेंट करिए, बताइए। अभी तक कोई भी मुझे पॉजिटिव रेस्पॉन्स नहीं मिल रहा है कि आप लोग, अ, इसमें कमेंट कर रहे हैं और पूछ रहे हैं क्वेश्चन, अ, इतना ज़्यादा एक्टिवनेस नहीं दिखा रहे हैं आप लोग, तो मैं कोशिश करूंगा आपको, अ, सॉल्व करने के लिए, लेकिन आपकी तरफ से भी क्या करना पड़ेगा, आपको थोड़ा सा एक्टिवनेस दिखाना पड़ेगा पढ़ाई में, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you, thank you for watching, God bless you.